हेलो दोस्तों, हमारे पास क्वेश्चन दे रखे है, एक छात्र को परीक्षा में उत्तीर्ण होने के लिए 40% अंक लेने थे, उसने 178 अंक प्राप्त किए तथा 22 अंकों से अनुत्तीर्ण हो गया, यानी कि फेल हो गया दोस्तों। तो कुल कितने पूर्णांक अंक थे ये पूछा गया दोस्तों। इसने दोस्तों कहा गया है एक 40% अंक लेने जरूरी है पास होने के लिए। तो अपने आप में कोई भी वैल्यू होती है दोस्तों 100% होती है, ये आपको पता ही है। इसने कहा 40% अंक लेने हैं पास होने के लिए, तो 178 अंक उसने लिए और कितने अंकों से फैल हो गया, 22 अंकों से। अगर इसमें हम 22 ऐड कर देंगे तो ये 40% के बराबर नहीं हो जाएगा। तो ऐड करने के बाद हमारे पास क्या आया, ये आया दोस्तों 200। अब हमको पता 40 की वैल्यू 200 है, तो 1% की वैल्यू कितनी आ जाएगी, 200 बटे चालीस। और पूरे 100% की वैल्यू के लिए हम क्या करेंगे, इसको 100 से गुणा कर देंगे, यानी कि 200 बटे चालीस गुना में 100, चालीस पंजे 200, पाँच गुणा में 100, तो कितना है हमारे पास 500। ये क्या है दोस्तों, 100% की वैल्यू यानी कि पूर्णांक अंक कितने हैं, 100 है दोस्तों, वो 500 है। यही क्या हमारा आंसर है दोस्तों, option number B is right. इसी तरह की शॉर्ट ट्रिक वीडियो देखने के लिए दोस्तों चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिए, ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको जल्द से जल्द प्राप्त हो सके।